हेलो बच्चों, you are welcome in class eleventh Jagriti online learning app. बच्चों, आपने अगर सारे वीडियोस देखे हैं कंटिन्यू, तो अपन ने तीन चैप्टर्स को कंप्लीट कर लिया इलेवेंथ क्लास के अंदर। फर्स्ट चैप्टर था some basic concept of chemistry, second atomic structure and third था अपना periodic table, classification of element and periodicity और CHEMICAL BONDING AND MOLECULAR STRUCTURES। ये अपना एक नया चैप्टर है, तो ये आज स्टार्ट कर रहे हैं MOLECULAR STRUCTURE और CHEMICAL BONDING। MOLECULAR STRUCTURE, तो ये चैप्टर स्टार्ट करेंगे। CHEMICAL BONDING होता क्या है, केमिकल बॉन्ड का मतलब क्या होता है। अपन ने काफ़ी सारे मॉलिक्यूल्स पढ़े हैं, उसमें ये भी देखा है बॉन्ड बनता है, बॉन्ड बनता है तो वो स्टेबल रहता है और स्टेबल रहता है तो मॉलिक्यूल बन जाते हैं। लेकिन इन सारी चीज़ों के पीछे रीज़न क्या है वो सारा इस चैप्टर में अपन पढ़ेंगे। कोई भी एटम, आयंस या मॉलिक्यूल्स जो भी है, एटम्स या आयंस जो भी है, वो आपस में एक किसी न किसी बॉन्ड के थ्रू कंबाइंड होके मॉलिक्यूल बनाता है। जैसा आपने सुना हुआ है कि एच टू होता है या एच टू ओ होता है या सी एल टू होते हैं या बी are to होते हैं, ये सारे मॉलिक्यूल्स होते तो हैं, लेकिन एक्चुअल में ये किसी न किसी से बॉन्डेड होके बनते हैं। सिंगल एक एटम से कोई भी एक मॉलिक्यूल नहीं बनता, एक एलिमेंट एक मॉलिक्यूल नहीं बना सकता, लेकिन दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट आपस में जब कंबाइंड होंगे, किसी बॉन्ड के थ्रू कनेक्ट होते हैं, तब अपन कहते हैं उसके अंदर एक CHEMICAL BONDING होती है। और CHEMICAL BONDING अलग-अलग तरीके से कर सकता है। जैसे एच और एच के बीच में एक बॉन्ड बनाया मैंने, ये जो बॉन्ड है ये कोवलेंट बॉन्ड है। इसमें जो बॉन्ड बन रहा है वो शेयरिंग करके बन रहा है, एक इलेक्ट्रॉन तेरा, एक इलेक्ट्रॉन मेरा। जैसे करते हैं ना, एक रुपया तेरा और एक रुपया मेरा, फिर दोनों जाके टॉफ़ी लेते हैं और आधी आधी करके खा लेते हैं। तो यही तरीका है इसमें कि अपन इसमें शेयरिंग करके, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके बॉन्ड बना के बताएंगे कैसे बॉन्ड बनता है, और फिर MOLECULAR STRUCTURE के बारे में बात करेंगे अपन। और इसमें CHEMICAL BONDING का मतलब क्या होता है, केमिकल बॉन्ड क्यों बनते हैं, ये सारे रीजंस अपन इस चैप्टर में क्लियर करेंगे। चैप्टर काफ़ी लंबा है, लेंथी है, लेकिन हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है ट्वेल्थ के रिगार्डिंग। ये जो टॉपिक अगर आपने चैप्टर्स नहीं किए फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, तो ट्वेल्थ में आगे आपको दिक्कत मिल सकती है, प्रॉब्लम्स आ सकती है। तो रेगुलर वीडियोस को वॉच कीजिए, लर्न कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि आपको इसमें प्रॉब्लम से ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो है आप मेरे पास भेज सको और उसका सॉल्यूशन अपन कर सकें।
तो यहाँ मैं बता रहा हूँ कि H two, H two O के साथ में एच टू का मॉलिक्यूल कैसे बना, एच टू ओ कैसे बना, ओ के साथ में दो एच कंबाइंड हो गए तो एच टू ओ बना। तो ये जो कंबाइंड हुए या ये जो बॉन्ड बना, ये बॉन्ड किसके थ्रू बनते हैं, क्यों बनते हैं, कैसे बनते हैं, ये सारी चीज़ें अपन को समझनी है। तो बात करते हैं अपन सबसे पहले CHEMICAL BOND क्या होता है। इन अ केमिकल स्पीसीज, तो CHEMICAL BONDING की डेफिनेशंस यहाँ बताते हैं। In the molecule the bond between between two or more atoms atoms and attraction force force between atom or ion atom or ion is known as chemical bond chemical bond. तो ये जो बॉन्ड है CHEMICAL BOND किससे बनता है? दो या दो से ज़्यादा एटम्स या मॉलिक्यूल आपस में कंबाइंड होते हैं किसी एक अट्रैक्शन के थ्रू या किसी बॉन्ड के थ्रू जो कंबाइंड होते हैं, उसी बॉन्ड को या अट्रैक्शन को आप क्या नाम दे सकते हैं? CHEMICAL BOND। तो CHEMICAL BOND जो बना है, ये बॉन्ड बनने का रीज़न क्या है कि हर एक एलिमेंट अपनी स्टेबिलिटी चाहता है। जैसे मैं कह रहा हूँ हाइड्रोजन एक एटम है, अब ये एटम है ये अभी अनस्टेबल है, ये रह ही नहीं सकता। क्यों नहीं रह सकता है? कि क्योंकि इसके कॉन्फ़िगरेशन में अपन जब लिखते हैं क्या लिखते हैं, वन एस वन, और वन एस वन की तो स्टेबिलिटी पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर स्टेबिलिटी किन की होती है, जो इनर्ट गैस है वो ज़्यादा स्टेबल है। वन एटॉमिक फॉर्म में कौन ज़्यादा स्टेबल रहता है, अपन ने पढ़ा हुआ है helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। ये अपन ने पीरियडिक टेबल में पढ़ा था। एटीन ग्रुप के एलिमेंट है ये, और एटीन ग्रुप में ये एलिमेंट इसलिए स्टेबल है क्योंकि ना तो इनको किसी से जुड़ना है, ना बॉन्ड बनाना है, ना कोई बॉन्ड तोड़ना है, ना कुछ करना है। ये अपने हाल में ही मस्त है। हाल में मस्त है का मतलब है कि भाई ये किसी ना किसी से साथ ना तो ऐड होना चाहते हैं, ना किसी से रिएक्ट होना चाहते हैं, ना कोई रिएक्शंस करना चाहते हैं, कुछ भी करना नहीं चाहते हैं, ये अपने न्यूट्रल रहना चाहते हैं।
तो ऐसे एटम्स को अपन बोलते हैं इनर्ट गैसेज का जो कॉन्फ़िगरेशन है, हर एक एलिमेंट बनना, बनाना चाहता है, उस लिए कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग करेगा, इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफ़र करेगा और इलेक्ट्रॉन्स चाहे लेगा देगा या कुछ भी करेगा, लेकिन कुल मिला के वो स्टेबल हो जाएगा। अब स्टेबिलिटी के लिए चाहे शेयर करो चाहे इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र करो, किसी के भी थ्रू अपन इसकी बॉन्डिंग को समझा सकते हैं। तो केमिकल बॉन्ड बनाने का मेन रीज़न है, हर एक एलिमेंट किन की तरह बनना चाहता है, आदर्श श्री राम की तरह। श्री राम की तरह का मतलब क्या हो गया, इनर्ट गैस की तरह। और जो इनर्ट गैस की तरह बन गया वो ज़्यादा स्टेबल हो गया। तो कोई भी बॉन्ड बनने के समय ये चीज़ होती है कि जब एटम्स एटॉमिक फॉर्म में रहता है तो उनकी एनर्जी अभी ज़्यादा है, हायर एनर्जी पे। हायर एनर्जी पे जब भी ये मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो जाते हैं वो इनकी एनर्जी क्या हो जाती है, लो। तो पोटेंशियल एनर्जी हाई कब होती है, जब ये किसके फॉर्म में रहते हैं, एटॉमिक फॉर्म में। लेकिन जब ये मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं तब इनकी पोटेंशियल एनर्जी लो हो जाती है और ये मॉलिक्यूल्स क्या हो जाते हैं, स्टेबल हो जाते हैं। तो अब अपन बताएंगे आगे थ्योरी ऑफ CHEMICAL BONDING। एक लुईस और कॉसेल ने अपन ने ये थ्योरी बताई थी, theory of CHEMICAL BONDING, T H E O R Y, theory of CHEMICAL BONDING। Theory of CHEMICAL BONDING में अपन यही बताएंगे कि हर एक एलिमेंट किसकी तरह बनना चाहता है, श्री राम की तरह, मतलब वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन पूरा करना चाहता है। तो उसके लिए चाहे शेयर करेंगे चाहे कुछ भी करेंगे। और ये जो थ्योरी दी थी ये किसने दी थी, Lewis and Kossel. Theory of CHEMICAL BONDING Lewis और कॉसेल ने ये बताया था। इसको बताने से भी पहले अपन कुछ चीज़ें और क्लियर कर देते हैं। किसी भी एटम्स के वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, ये चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए। वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, जैसे कार्बन का अपन लिखते हैं, कार्बन कितने नंबर पे आता है, सिक्स पे। तो कॉन्फ़िगरेशन क्या लिखते हैं, one S two, two S two और two P two. Valence shell हो गया आउटर मोस्ट सेल, जिसमें ये, अ, न्यूक्लियस है, फर्स्ट सेल है, सेकंड सेल है, और फर्स्ट सेल में तो सिर्फ कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो इलेक्ट्रॉन। और सेकंड सेल में कितने हैं, वन टू थ्री और फोर इलेक्ट्रॉन। अब इसमें वैलेंस सेल कौन सा हुआ, तो वैलेंस सेल अपन कहते हैं आउटर मोस्ट सेल को। ये valence V A L E N C valence shell, तो वैलेंस सेल वो होता है जिसमें आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं, चार इलेक्ट्रॉन जो है वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन है। अब आप पूछेंगे कि ये जो न्यूक्लियस और इनर सेल्स को क्या बोलेंगे, तो न्यूक्लियस प्लस इनर सेल्स, इन दोनों को मिला के यहाँ अपन लिखेंगे कर्नेल।
कर्नेल। कर्नेल किनको बोलते हैं? Nucleus plus inner shells electron को मिला के क्या बोलते हैं? कर्नेल। आउटर मोस्ट सेल को अपन क्या बोलेंगे? Valence shell. और वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन को ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान होनी चाहिए कि भाई कैसे किसी का नाम वैलेंस इलेक्ट्रॉन पड़ा है, वैलेंस सेल किन को बोलते हैं। एक और एग्जांपल दे देते हैं सोडियम का, और सोडियम आता है इलेवन नंबर पे, इलेवन पे आता है सोडियम। और कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? One S two, two S two, two P six, three S one. तो वन एस फिर टू एस फिर थ्री एस। तो इसमें कहने का मतलब ये हुआ कि ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में first shell, second shell, third shell, और यहाँ अपन इलेक्ट्रॉन कितना बताएँगे, यहाँ पे फर्स्ट सेल में दो इलेक्ट्रॉन, सेकंड सेल में eight electron, three, four, five, six, seven और एट इलेक्ट्रॉन, और ये हो गया वन इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ वैलेंस सेल कौन सा हो गया? आउटर मोस्ट सेल, इसको नाम क्या देंगे? Valence shell. और inner shells two plus eight plus nucleus, इन सब को मिला के आप क्या नाम दोगे? कर्नेल। तो kernel nucleus plus inner shells को बोलते हैं, और आउटर मोस्ट सेल को अपन क्या बोलेंगे? Valence shell. Valence shell के इलेक्ट्रॉन को ही अपन क्या बोलते हैं? Valence electron. तो ये चीज़ें ध्यान होनी चाहिए। अब वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बेस पे इनकी वैलेंसी बताते हैं। जैसे वैलेंसी है फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट, इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं ताकि ये टॉपिक आपको मिस नहीं हो। जैसे फर्स्ट ग्रुप इलेक्ट्रॉन में फर्स्ट में सोडियम, पोटेशियम वगैरह ये आते हैं, इनके पास वैलेंस सेल वन होता तो वैलेंसी भी कितनी होगी? वन फर्स्ट ग्रुप की। सेकंड ग्रुप की वैलेंसी कितनी होगी? टू। फिर आ जाते हैं सीधा थर्टीन ग्रुप, थर्टीन ग्रुप की वैलेंसी थ्री, फोर्टीन ग्रुप की वैलेंसी फोर, फिफ्टीन ग्रुप की वैलेंसी थ्री। फिर है ना एट में से ये करना है, एट में से क्यों करना है? ये सेकेंड पीरियड तक फॉलो करता है, एट में से लेस करके थ्री, फिर सिक्सटीन वाला टू और फिर सेवनटीन वाला वन। इसके बाद में इनर्ट गैसेज कोई वैलेंसी शो नहीं करता, कुछ एक्सेप्शंस है वो आगे बताएँगे अपन। ये वैलेंसी है आउटर मोस्ट सेल के इलेक्ट्रॉन्स है, इनके पास वन इलेक्ट्रॉन, इसके टू, इसके थ्री, इसके फोर, इसमें फाइव इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन फाइव को आठ करने के लिए तीन इलेक्ट्रॉन शेयर्ड करने की रिक्वायरमेंट थी, इसलिए थ्री लिखा मैंने, फिर टू लिखा, फिर वन लिखा। तो ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, वैलेंस सेल्स क्या होते हैं ये अपन ने बता दिया।
अब देखो बच्चों, यहाँ अपन ने वैलेंस शेल के बाद में अपन को ये जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन को अगर रिप्रेजेंट करना है तो उन्हीं स्ट्रक्चर को अपन क्या बोलते हैं, लेविस डॉट स्ट्रक्चर। किसी भी एलिमेंट के आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करना है डॉट के थ्रू, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, तो इस लैंग्वेज को लिख देते हैं representation of, representation of outermost electron by dot और cross of element is known as, known as Lewis dot structure. In electron को रिप्रेजेंट करना अपन को, इसको क्या बोलते हैं, लेविस डॉट स्ट्रक्चर। कर्नेल क्या होता है, वैलेंस क्या होता है, वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन कैसे फाइंड आउट करते हैं, ये तरीका भी मैंने बता दिया है। पीरियोडिक टेबल अगर पड़ी हुई है तो आपको इजीली ये चीज़ समझ में आ जाएगी। इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ पुराने वीडियोस को ज़्यादा देखो ताकि नया टॉपिक आपको इजीली समझ में आए। तो ये चीज़ करनी है। इसके साथ में ये वैलेंस सेल और ये डॉट स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं ये अपन अब बताते हैं। जैसे अपन को अगर पूछे कि कार्बन का डॉट स्ट्रक्चर बनाना है तो कैसे बनाएंगे, कार्बन लिख दिया और कार्बन के वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, फोर, तो ये फोर को अपन ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, वन टू थ्री और फोर। ये क्रॉस लिखा है, अगर क्रॉस नहीं लगा के आप डॉट भी दिखाएंगे तो भी वो डॉट स्ट्रक्चर या क्रॉस में भी इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब ऑक्सीजन का डॉट स्ट्रक्चर बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे, one two three four five six, ये इसका डॉट स्ट्रक्चर। डॉट स्ट्रक्चर का मतलब ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करना ऑक्सीजन के चारों तरफ। या एन का बनाना है, नाइट्रोजन का बनाना है तो नाइट्रोजन के वैलेंस सेल में पाँच होते हैं, एक दो तीन चार पाँच। तो कुल मिला के इलेक्ट्रॉन्स को ऐसे रिप्रेजेंट करना है ताकि यहाँ आपको इनके इलेक्ट्रॉन्स को डॉट के थ्रू बताना है, उसी को अपन क्या बोलते हैं, डॉट स्ट्रक्चर। अब जैसे मैंने बोल दिया सल्फर का बताना है तो सल्फर खुद कितने पे आता है, सिक्सटीन पे। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो टू एट सिक्स। तो वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, सिक्स। काउंट करके भी देखो, एट और टू टेन और सिक्स कितना हो गया, सिक्सटीन। तो सल्फर के बाहर आपको छः इलेक्ट्रॉन ऐसे दिखाने हैं, ये इस तरीके से सल्फर को दिखा दिया। अब ये एटम्स अगर मॉलिक्यूल के फॉर्म में बनाएँ तो भी इनके डॉट स्ट्रक्चर को ऐसे ही बनाना है जैसे मैंने मान लो एक एच टू ओ का एग्जाम्पल देना है। हाइड्रोजन के पास तो एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, ऑक्सीजन बना दिया और ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन है टोटल? सिक्स। ये सिक्स इलेक्ट्रॉन मैंने रिप्रेजेंट कर दिए। और हाइड्रोजन के पास कितने होते हैं? ये हाइड्रोजन के पास है वन इलेक्ट्रॉन। थोड़ा से अलग कलर से बना देता हूँ ताकि आपको ये टॉपिक क्लियर हो जाए इजीली। तो अब ये क्या करेगा, देखो ये एक इलेक्ट्रॉन से शेयर कर रहा है, वो भी उधर से शेयर कर रहा है, टोटल मिला के इसके पास एट इलेक्ट्रॉन हो गए। लेकिन हाइड्रोजन के पास कितने हुए हैं? टू, और इस हाइड्रोजन के पास में भी कितने हुए हैं? टू। तो ये जो इनका रिप्रेजेंटेशन है, इलेक्ट्रॉन्स को डॉट या क्रॉस के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं अपन, उसी को अपन क्या बोलते हैं? Lewis dot structures. तो कुछ मॉलिक्यूल के और अपन डॉट स्ट्रक्चर्स बताएँगे ताकि आपको ये एग्जाम्पल्स इजीली समझ में आए। तो करते हैं एक बात और, सी सी एल फोर का डॉट स्ट्रक्चर बनाते हैं। सी सी एल फोर, ये थोड़ा बड़ा भी है और ध्यान भी रखना आपको कैसे बनाना है। पहले तो ये क्लियर होना चाहिए कार्बन के पास फोर इलेक्ट्रॉन और सी एल के पास कितने इलेक्ट्रॉन है? सेवन इलेक्ट्रॉन। और कार्बन से सी एल कितने कनेक्ट है? फोर। तो पहले आप है ना बीच में कार्बन बना लो और कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कर दो, ये चार इलेक्ट्रॉन हो गए। अब आप है ना क्या करोगे, सी एल बनाओगे चारों तरफ। तो ये सी एल, ये सी एल, सी एल और सी एल। अब सी एल के जो इलेक्ट्रॉन है वो क्रॉस के थ्रू रिप्रेजेंट कर दो और सेवन क्रॉस बनाने हैं। तो ये क्रॉस बना दिए मैंने सेवन क्रॉस, और ये सारे किसके तरफ, किसके चारों तरफ बनाने हैं? सी एल के चारों तरफ। अब ये हो गया। होने के बाद अब इसके में ऐड कर लो, ये हो गया। और अब अपन कहेंगे कि इनके चार को आठ करने, ऑक्टेट कंप्लीट करना, क्योंकि इनर्ट गैस के वैलेंस सेल में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं और हर एक एलिमेंट भी यही चाहता है कि मेरे वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन हो जाए, एट इलेक्ट्रॉन। अब एक एट इलेक्ट्रॉन करने के लिए ये क्या करेगा, शेयर करेगा, एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग ये सी एल के साथ करेगा अब ये देखो कार्बन के पास कितने हो गए, एट कंप्लीट हो गए, और Cl के पास में भी एट इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो गए। तो ये एट एट इलेक्ट्रॉन करने के लिए शेयरिंग करता है, बॉन्ड बनाता है, और यही जो डॉट और क्रॉस के थ्रू रिप्रेजेंटेशन करते हैं अपन, इसी को क्या बोलते हैं अपन, dot structure, Lewis dot structure, ये हो गया। तो आज की क्लास में अपन ने जो टॉपिक बेसिक चीज़ें करवाई थी, कोई भी एलिमेंट के वैलेंस सेल्स क्या होते हैं, कर्नेल क्या होता है, उसमें कितने इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करना है, डॉट स्ट्रक्चर को कैसे बनाना है, कैसे अपन किसी के वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन को फाइंड आउट करते हैं, तो ये चीज़ अपन को ध्यान होनी चाहिए, मालूम होना चाहिए। इसके अलावा जो नेक्स्ट टॉपिक अपन कल से स्टार्ट करेंगे, ताकि ये बेसिक आपको पूरा अच्छी तरह क्लियरली समझ में आ जाए, तो ये बेसिक अपन उसको आगे कंप्लीट करते हैं। Thank you for joining this class, और रेगुलर वीडियोज़ को वॉच कीजिए, शेयर भी कीजिए, अपने फ्रेंड्स को बताइए, ताकि इससे ये फ़ायदा होगा, उनके भी कोई डाउट्स होंगे या तुम्हारे कुछ डाउट्स होंगे या जिन जिनके भी जो प्रॉब्लम्स आ रही है उनको अपन इजीली सॉल्व कर सकें। कोई भी डाउट रहना नहीं चाहिए, इसके लिए अपन ने ये सारा शेयरिंग का मेथड बता रखा है, कैसे शेयर करना है और कैसे अपन ने ये इस टॉपिक को स्टार्ट किया है, ये चीज़ अपन को क्लियर होनी। Thank you बच्चों।